हेलो दोस्तों, welcome back my YouTube channel health okay touch में।
दोस्तों, आज की वीडियो में हम जानेंगे छोटे बच्चों की सबसे अच्छी एंटीबायोटिक दवा moxikind cv dry syrup के बारे में, जानेंगे इसके यूज़, डोज, बेनिफिट और इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले हम जानेंगे इसके प्राइस के बारे में। इसके एमआरपी की बात करें तो इस 30 एमएल पैकिंग की कीमत छप्पन रुपये सतासी पैसे है। इसको मैनकाइंड कंपनी द्वारा बनाया गया है। दोस्तों, ये दवा आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पर आसानी से मिल जाएगी। दोस्तों, ये दवा आपको स्टिल वाटर पाउडर में मिलेगी। इसके साथ जो वाटर आता है उसे पाउडर में मिलाकर ये तैयार की जाती है। दोस्तों, ये दवा केवल बच्चों के लिए है। दोस्तों, अब बात करते हैं इसकी कॉम्बिनेशन के बारे में। दोस्तों, इसके अंदर amoxicillin 200 सौ एम जी और potassium clavulanate अट्ठाईस पॉइंट फाइव एम जी है। ये दोनों एक एंटीबायोटिक ड्रग्स हैं। दोस्तों, इन दोनों ड्रग्स को मिलाकर ये दवाई बनाई गई है। दोस्तों, अब बात करते हैं इसके यूजेस की, ये किन किन कंडीशन में इस्तेमाल की जा सकती है। दोस्तों, यदि छोटे बच्चे के कान में इन्फेक्शन हो तो इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। सर्दी जुकाम में इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। बच्चे के गले के इन्फेक्शन में इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। बुखार में, नमूनिये में इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। छाती के इन्फेक्शन में इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। bacterial infection में इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। दोस्तों, जख्म सुखाने में इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। दोस्तों, चोट की वजह से सूजन आ गई हो तब भी इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। कान के इन्फेक्शन में इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। दोस्तों, आँख के इन्फेक्शन में भी इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। दोस्तों, दांतों के इन्फेक्शन में भी इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। दोस्तों, हड्डी के इन्फेक्शन में भी इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। दोस्तों, लंग्स के इन्फेक्शन में भी इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। दोस्तों, यूरिन के इन्फेक्शन में भी इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। दोस्तों, इन सभी कंडीशन को ठीक करने के लिए moxikind cv dry syrup का इस्तेमाल किया जा सकता है। दोस्तों, इस दवा का इस्तेमाल अपने डॉक्टर की सलाह के अनुसार करें। दोस्तों, ये दवा बच्चे को पाँच से सात दिन तक पिला सकते हैं या ज़्यादा ख़राब कंडीशन में डॉक्टर की सलाह के अनुसार दस दिन तक। दोस्तों, जब भी इस दवाई का यूज़ करें तो पहले बोतल को अच्छी तरह से मिक्स कर लें या हिला लें, तब इसका इस्तेमाल करें। दोस्तों, बात करते हैं इसकी डोजेस की। दोस्तों, ये दवा बच्चे की एज और वेट के हिसाब से दी जाती है। दोस्तों, इस दवाई का इस्तेमाल अपने डॉक्टर की एडवाइस के अनुसार करें। दोस्तों, वैसे इसका कुछ नॉर्मल डोज मैं आपको बता देता हूँ। यदि बच्चे की उम्र छः महीने से दो साल है तो बच्चे को ढाई एम एल से पाँच एम एल दे सकते हैं। दोस्तों, ये दवा केवल बच्चों के लिए है। दोस्तों, moxikind cv dry syrup का इस्तेमाल अपने डॉक्टर की सलाह के अनुसार करें। दोस्तों, खुद से इसका इस्तेमाल ना करें। दोस्तों, पहले अपने बच्चे को डॉक्टर को दिखाएं और डॉक्टर की एडवाइस के अनुसार ही moxikind cv dry syrup का डोज अपने बच्चे को दें। दोस्तों, बात करते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट की।
उल्टी, मितली, दस्त, पेट दर्द, स्किन पर रेडनेस, स्किन पर छोटे छोटे दाने, एलर्जी, सिर दर्द, सांस लेने में तकलीफ। अगर इसके अलावा भी कोई कंडीशन दिखे तो आप अपने बच्चे को डॉक्टर को दिखाएं। दोस्तों Moxikind cv dry syrup का इस्तेमाल खुद से ना करें। दोस्तों इसका इस्तेमाल अपने डॉक्टर की सलाह के अनुसार करें।
दोस्तों वीडियो में दी गई जानकारी अगर आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन घंटी को ऑन करें ताकि मैं जब भी कोई वीडियो अपलोड करूं तो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Thank you for watching.